कुछ समय पहले की बात है, एक रूमर्स आई थी कैनन रूमर्स पर। रूमर किस चीज़ की थी आपको तो पता ही होगा, थंबनेल और टाइटल आप देख ही चुके हैं। रूमर थी Canon M50 Mark II की, और रूमर में क्या था, 32.5 मेगापिक्सल और अनक्रॉप्ड 4K sensor. फिस, कुछ नहीं हुआ कैनन से, दिल टूट गया मेरा तो। So hi guys, this is Rishabh और आप देख रहे हैं मेरा चैनल 421 Gadgets. करते हैं लैपटॉप, कैमरा और मोबाइल और उनसे रिलेटेड एक्सेसरीज के बारे में। So if you are interested consider subscribing. तो चलिए बात करते हैं आज Canon M50 Mark II की। तो हम इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में आपको बता देता हूँ। पिछले m50 के मुकाबले ये एग्जैक्टली सेम वही हार्डवेयर के साथ आया है। कैनन ने इसमें कोई भी चेंज नहीं किया है। इसमें वही मिररलेस कैमरा है, इसमें 24 मेगापिक्सल का APS-C sensor लगा हुआ है, और जिसकी वजह से Canon M50 को लोग पसंद नहीं करते वो है 4K क्रॉप्ड फुटेज. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब जब आप 4K में शूट करेंगे तो Canon M50 में आपको 1.6 टाइम्स का जूम मिलेगा या क्रॉप मिलेगा। ठीक है, और इसके साथ साथ Canon M50 का डुअल पिक्सल ऑटो फोकस भी 4K में नहीं आता, और इसमें आता है कॉन्ट्रास्ट बेस्ड ऑटो फोकस। बाकी इसमें वही इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर है, वही सेम डिस्प्ले है, टच स्क्रीन है, डिजिक 8 प्रोसेसर है। तो चलिए बात करते हैं इसके डिफरेंसेस की। इसमें आपको मिल रहा है इलेक्ट्रॉनिक शटर ऑप्शन, जिसकी वजह से आप साइलेंट शूटिंग कर पाओगे। इसमें आप ज़्यादा शॉट ले पाओगे 305 कंपेयर टू 235 Canon M50 से, but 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 hardware change नहीं हुआ है। सेम LPE12 बैटरी मिलती है इसमें भी और Canon M50 में भी। Canon M50 के मुकाबले Canon M50 Mark II same price पे लॉन्च हुआ है, बट माइंडेड गाइज ये लॉन्च प्राइस है। अभी थोड़े ही टाइम में इसमें डिस्काउंट आने शुरू हो जाएंगे and it will be a much cheaper option. इसमें ऑटो फोकस में आपको आई डिटेक्शन सिस्टम मिल रहा है फोटोज में और वीडियोज में। It has a inbuilt support of vertical recording, तो जो टिकटॉक यूजर्स हैं get ready, you have this phone in hand, okay. And best part, मेरे जैसे यूट्यूबर्स के लिए इसमें आपको यूट्यूब लाइव स्ट्रीमिंग का ऑप्शन मिलता है इन दी कैमरा इटसेल्फ। नहीं तो आप Canon EOS web utility को यूज भी कर सकते हो। तो चलिए बात करते हैं इसकी ड्रॉबैक की कि क्यों Canon M50 इतना पॉपुलर होते हुए भी Canon M50 Mark II इतना पॉपुलर नहीं हो रहा है। Canon M50 जब लॉन्च हुआ था वो डिजिक 8 प्रोसेसर के साथ आया था, जो उस टाइम का one of the best processor था। वाइल दो साल बाद भी कैनन ने सेम प्रोसेसर इसको दिया है। Canon M50 के साथ जो 4K फुटेज मिलती थी वो आज भी Canon M50 Mark II में ऐसी की ऐसे ही है। हमें लग रहा था कि कैनन इस बार कुछ इम्प्रूव्ड मेगापिक्सल देगा, लेकिन नहीं, कैनन ने इस बार फिर से 24 मेगापिक्सल ही दिया है। Last but not the least, Canon M50 users के लिए कोई भी रीज़न नहीं है Canon M50 Mark II पे अपग्रेड करने का। सो माइंड इट गाइज, अगर आपके पास अभी Canon M50 है तो भूल जाइए इस पे अपग्रेड करने के लिए।
तो चलिए गाइज इसी के साथ एंड करते हैं हमारी वीडियो को। तो मुझे बताना हाँ कमेंट में आपको कैसी लगी वीडियो। अगर आप किसी और कैमरा के बारे में जानना चाहते हो या Canon M50 Mark II किसी और कैमरा के साथ कंपेयर करवाना चाहते हो या फिर किसी और कैमरा की कंपैरिजन वीडियो चाहते हो तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, बाय बाय। अरे जाना नहीं है, जल्दी से नीचे जाओ और कमेंट करो और मुझे बताओ कैसी लगी आपको ये वीडियो, ताकि मैं आपके लिए और वीडियो भी ला सकूं।